दिल्ली महिला आयोग ने उन महिलाओं और बाल हिंदू शर्णार्थियों की दुरदर्शा पर एक अध्यन शुरू किया है जो पाकिस्तान से भाग के आए थे ये लोग पिछले कई सालों से दिल्ली के मजनुका टीला में रह रहे हैं आपको बताएं हिंदू शर्णार्थी दैनी स्तिती में हैं उनके पास आवास, पानी का कनेक्शन, बिजली, शोचाले और आजीविका के उचित साधनों जैसी बुन्यादी सुविधाओं का आभाव है इन शर्णार्थी महलाओं के पुनर वास को लेकर आयोग सरकार से सिफारिश भी करेगा आपको बताएं आयोग का कहना है कि कई शर्णार्थी पाकिस्तान में जबरन, धर्म परिवर्तन, अपरहन, धार्मेक हमले, यौन उत्पीडन से लेकर अन्य उत्पीडनों से बच कर यहां आएं हैं आपको बताएं पिछले कुछ वर्षों में उन्होंने बहुत कुछ झेला है और प्रतेक शर्णार्थी परिवार के पास साज़ा करने के लिए एक डरावनी कहानी है ऐसे ही देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहे हैं पंजाब केसरी